हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूं। तो भाई हमने पिछले लेक्चर में छह नंबर जो क्वेश्चन है उसके बारे में डिस्कशन कर रखा था भाई, जिसमें से आधा हुआ था और आधा जो बच गया था उसका डिस्कशन हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करने का आपको वादा किया थे, जो कि आज हम लेके आए हैं भाई। तो हमारा जो क्वेश्चन है वो कहाँ अटका हुआ था भाई? मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाकर जो क्वेश्चन था वहां पे आके हम लोग रुक गए थे। तो उसके शुरुआत आज करने जा रहे हैं भाई, और उम्मीद है आपने इस चैप्टर का पूरा एंजॉयमेंट अच्छे से कर रखा है। आप चार नंबर के क्वेश्चन भी कर रखे हैं, एक नंबर के क्वेश्चन, दो नंबर क्वेश्चन, वो सब भी कर रखे हैं भाई, है ना। पूरा अच्छे से समझ भी गए हैं, जितना पीवाईक्यू था उसमें हमें डील कर चुका है भाई। अब हम बात कर रहे हैं क्या आपके जो छह नंबर क्वेश्चन जो बचा हुआ है उसके बारे में। तो सर हम देखते हैं सबसे पहले कि जो क्वेश्चन है वो उत्सर्जन तंत्र को लेके आया हुआ है, जो कि छह नंबर में आया है। और ये कैसे पूछा जाता है भाई? कड़ी दर कड़ी, जैसे तीन नंबर में पूछ दिया अगर तो आपको सिर्फ डायग्राम दे देगा और एक्सप्लेनेशन दे देगा, और अगर छह नंबर में कंप्लीट पूछ दिया तो पूरा एक्सप्लेनेशन देना है, पूरा देखो नामांकित चित्र भी देना है, पाचन तंत्र की, सॉरी पाचन तंत्र बोलता हूँ, उत्सर्जन तंत्र का पूरा प्रोसेस भी लिख रहा है, और साथ में नेफ्रॉन की जो संरचना है, जो आपकी क्या है भाई, जो वृक्क के अणु है, मतलब जो आपकी किडनी के अंदर पाया जाता है, उसके जो है नेफ्रॉन, उसको भी अच्छे से एक्सप्लेनेशन मांगता है, फिर जाके आपको छह नंबर मिलता है भाई। ठीक है, तो हम बात करते हैं आज, आज चलो देख लेते हैं क्वेश्चन कब आया था सर। ये आया था दो हज़ार सत्रह में आया गया था। पूछा गया है कि उसके नामांकित चित्र भी बनाइए और वर्णन कीजिए। तो वर्णन हमें करना है तो सबसे पहले ये बताना पड़ेगा कि डायग्राम कैसे लिखना है। तो डायग्राम जैसे आपके बुक में दिया है उसको अच्छे से लिख लीजिए, आप दो तीन बार प्रैक्टिस कर दिए। और अगर हम जो है आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में या फिर हम देखेंगे, कोशिश करेंगे कि आपको डायग्राम कैसे बनाना है उस पर भी हम वीडियो लाएंगे। ठीक है, तो हम क्या बात कर रहे थे बच्चों, आपको बुक से अच्छे से देखकर क्या बनाना है, डायग्राम बनाना है। और मैं फिर रेफरेंस के तौर पर जो लिया हूं इसको नहीं बनाना है, आपको बुक में जो दिया है उसको अच्छे से बनाना है ना। हाँ, तो मैं क्या बोल रहा था भाई, हमें ये देखो डायग्राम बनाए पता चलता है सर कि उत्सर्जन तंत्र के लिए मेन मेन सहायक चीज क्या क्या है सर, वो है आपके एक जोड़ा जो वृक्क है, वृक्क जिसे बोलते हैं भाई किडनी, वो वो मूत्राशय की ओर जाने के लिए कुछ पाइप से जुड़े होते हैं जिसे बोलते हैं मूत्रवाहिनियां बोलते हैं, है ना। तो ये जो है कंप्लीट जुड़ा हुआ होता है। उसके बाद सर ये जो है क्या करता है, छनन का जो प्रोसेस है वो सब करने के बाद अंत में आपके मूत्राशय में जाता है। क्या जो आपके यूरिन है बच्चों, है ना, जो मूत्र है वो कैसे यहां से वृक्क से होते हुए, अब ये तो बात समझ में आ गया कि जो हम बात कर रहे थे अपशिष्ट पदार्थ के, अपशिष्ट पदार्थ द्रव के रूप में अगर निकले तो उसके मूत्र बोला जाता है, जिसको हम मूत्र वाहिनियों से मूत्राशय की ओर ले जाके, है ना, मूत्र मार्ग से क्या कर देते हैं भाई, रिलीज कर देते हैं, तब जाके अपशिष्ट पदार्थों का क्या हो जाता है भाई, उत्सर्जन हो जाता है। ठीक है, यहां तक की बात समझ में आई। शिरा और धमनी, शिरा और धमनी में अंतर हमेशा पूछा जाता है। एक क्या करता है सर, फेफड़े में रक्त का कैसे ले जाता है और हृदय से, मतलब फेफड़े हृदय से कहां ले जाता है, ये सब की बात हमने कर रखा है। अगर आपको और पूरा इसका जानकारी चाहिए तो हमारे ऐप में ये पूरा वीडियो हमने अच्छे से इसका दिया हुआ है। हाँ, तो चलो हम बात क्या कर रहे थे भाई, हम बात कर रहे थे सर ये क्या होती है इसके बारे में। तो देखो वृक्क के अंदर भी क्या पाया जाता है सर, बहुत सारे वृक्काणु पाया जाता है जिसे नेफ्रॉन बोला जाता है। क्या बोलते हैं बच्चों, जो वृक्क के अंदर पाया जाता है, मतलब नेफ्रॉन क्या बोलते हैं भाई, जो आपके किडनी के अंदर पाया जाता है वो जो है कैसा रहता है भाई, चैन के रूप में रहता है। चैन मतलब क्या, अणु के रूप में जुड़ा रहता है। ये जो है कितना रहता है, एक वृक्क के अंदर में अगर बात करें जाए, किडनी के अंदर में बात किया जाए तो 10 लाख अणु जैसे की संरचना पाई जाती है। हाँ, तो ये होती है नेफ्रॉन। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो आपको अच्छे से इसको तैयारी रखना है भाई बच्चों, है ना। हाँ, तो ये क्या होता है, ये संग्राहक वाहिनी होती है, ये वृक्क की धमनी और देखो यहाँ शिरा, ये वृक्क की शिरा से जुड़ा हुआ है। ये पूरा आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना है। लेकिन अगर मैं बात करूं, ये कम नंबर में पूछा गया है, 3 नंबर में, तो इसको आप डायग्राम अगर बनाना चाहो तो बना भी दीजिए उसके बाद, लेकिन मेन जो डायग्राम है उसको आपको बनाना जरूरी है, ठीक है। लेकिन अगर 6 नंबर में पूछा जाए तो दोनों डायग्राम को बना, बनाना है आपको, और आपको पूरा प्रोसेस, उत्सर्जन तंत्र का पूरा प्रोसेस को बताना ही पड़ेगा जब अगर 6 नंबर पूछा जाए, ठीक है। लेकिन 3 नंबर पूछा जाए तो आपको इतना ही बताकर और क्या क्या होती है उत्सर्जी अंग उसके बारे में दो दो लाइन तीन तीन लाइन का एक्सप्लेनेशन देना। जैसे कि वृक्क, किडनी, किडनी क्या होती है सर, ये जो सेम के बीज की तरह होता है, जो कैसे दिखाई देता है बच्चों, देखो दो आपके मेरु रज्जु के, मतलब सॉरी मेरु रज्जु जो दंड है आपके, है ना, कहा भाई <clears throat> मेरु रज्जु बोलो जी, कशेरुक दंड जो है उसके लेफ्ट और राइट में दोनों ओर रहता है और सेम के बीच की तरह दिखाई देता है, ये तो पता ही है, जिसे क्या बोलते हैं भाई, किडनी बोला जाता है। वृक्क जो है मानव शरीर का प्रमुख उत्सर्जी अंग है। यहां तक की बात समझ में आई, जो कि क्या होता है भाई, वो आपके उत्सर्जी पदार्थों को क्या करता है, उत्सर्जी पदार्थों को रोक लेता है और कशेरुक दंड के दोनों ओर गहरे लाल रंग के सेम के बीच के समान दिखाई देता है। ये होता है आपका क्या है भाई, किडनी। यहां तक की बात समझ में आई। अब, अब हम देखते हैं कि सर और क्या होता है, एक जोड़ी मूत्र वाहिनियां होती है जो कि क्या करता है भाई, जो आपके, जो आपके पूरा अपशिष्ट द्रव है, जो मूत्र है, उसको वाहिनियों के माध्यम से किडनी से लिंक रहता है आपके मूत्राशय की ओर, है ना। जैसे कि अभी डायग्राम में हमने देखा है, है ना, उसमें क्या होता है, ये, ये जो है 25 से 30 सेंटीमीटर की लंबी वाहिनी होती है, मतलब पाइप होती है, जो कि क्या होता है भाई, मूत्राशय में जाकर खुलती है। यहां तक की बात समझ में आई। मूत्राशय बोलते ही पता चलता है सर कि यहाँ पूरा स्टोर रहता होगा और ये किसके समान होता होगा, ये कुछ थैले या फिर बकेट के समान होता होगा, जो कि हमारे पेट के नीचे पोर्शन में पाया जाता है। स्टोमक जो अंदर है उसके अंदर में ये पाया जाता है मूत्राशय। यह एक थैली के समान होता है जिसमें मूत्र का संग्रहण होता है। फिर मूत्र मार्ग के माध्यम से यूरिनरी पार्ट जो है उसके माध्यम से हम अपशिष्ट द्रवों को रिलीज किया जाता है। ये बात हुई आपके किसके बारे में भाई, उत्सर्जन तंत्र के बारे में, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है भाई। पहले आया था, बहुत आता था, इंपॉर्टेंट था, अब धीरे धीरे इसका वेटेज भी कम हो गया, बहुत सारा क्वेश्चन ऐसा बन गया जो बहुत ज्यादा पूछा गया तो इसको भी दबा दिया गया, लेकिन फिर भी तैयारी आपको करना है भाई, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। <clears throat> स्टोमेटा रंध्रों के बंद तथा खुलने की प्रक्रिया को सचित्र समझाइए, 2019 में पूछा गया था। सर ये होता क्या है, इस पर चर्चा करते हैं। तो भाई पत्ती देखे होंगे, पत्ती के जो ऊपर में जो रंध्र रहता है, छोटा छोटा छिद्र पाया जाता है, उसको ही बोलते हैं भाई रंध्र, स्टोमेटा, ठीक है, छोटा छिद्र पाया जाता है। अब वो क्या होता है सर और क्यों जरूरी है, इसके बारे में बात करते हैं। तो मैं बोल दूं या फिर बता दूं इसके बारे में एक चीज कि ये जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, हरित लवक जो आपके लिए जनरेट करते हैं, ऑक्सीजन देने के लिए वो करते हैं, आ, आपके लिए अगर बोलूं साफ साफ शब्दों में तो पौधा जो है हमारे लिए क्या काम करता है भाई, खाद्य श्रृंखला में पोषक तत्वों के भांति काम करता है। तो इन सब प्रोसेस के लिए रंध्र का खुलना, रंध्र का बनना होना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि ये सब होने से ही उनके अंदर में क्या आता है भाई, उनके अंदर में पानी, पानी का अब्जॉर्प्शन होता है, उसमें वो पानी रुकता भी है तब जाकर उसका ग्रोथ भी होता है। तो ये रंध्र का खुलना और रंध्र का बंद होना प्रोसेस भी बहुत जरूरी होता है। अभी कैसे होता होगा सर? ये होता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान रंध्र खुल जाता है और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है नहीं होती, जनरली रात में नहीं होती, तो रात में क्या होता है सर, रंध्र बंद हो जाता है। तो अगर मैं बात करूं तो अगर मैं रंध्र के बारे में अच्छे से बात करूं तो मुझे समझ में आता है सर कि रंध्र के अंदर मैं यहाँ देखूं, है ना, पौधे के अंदर में अगर उस पत्ती के अंदर मैं, मैं एनालिसिस करूं तो मुझे क्या दिखाई देता है सर, ये जो रंध्र है खुला हुआ है और जो अगल बगल में दिखाई दे रहा है, है ना, अगल बगल में जो दिखाई दे रहा है जनरली द्विबीजपत्री। अब द्विबीजपत्री और एक बीजपत्री के बारे में आपको पता ही होगा। एक बीजपत्री मतलब ऐसा पौधा या फिर ऐसा कण मैं बोल दूं जो जिसको मैं तोड़ नहीं सकता, और जो जिसको मैं तोड़ दूं समान भागों में, जैसे कि चना की बात करूं, चना को मैं तोड़ सकता हूं दो भागों में, लेकिन गेहूं को मैं नहीं तोड़ सकता। एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री का ये डिफरेंस है, है ना। तो द्विबीजपत्री में जनरली क्या होता है भाई, उसमें जो एक अभी बात करने वाला हूं मैं रक्षक कोशिका के बारे में, गार्ड सेल के बारे में बात करता हूं। वो जो है द्विबीजपत्री में क्या होता है, निचले स्तर पे होता है, कौन, गार्ड सेल, किसमें, द्विबीजपत्री में। और इसमें किसमें होता है भाई, जो एक बीजपत्री होता है उसमें क्या होता है, वो बाहरी सतह में होती है, किसमें, एक बीजपत्री में। मैं बात कर रहा हूं द्विबीजपत्री का, तो ये जो सेम की बीज की तरह होता है, कौन, गार्ड कोशिका, मतलब गार्ड सेल जो है, और इसके अंदर में पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट, जहां पर जहां पर क्लोरोफिल का निर्माण होता है। फिर मैं देखता हूं सर दो रिक्तियां दिखाई देती है, वो भी रहता है, और अंदर में गार्ड सेल के अंदर में न्यूक्लियस भी पाया जाता है। गार्ड सेल के अंदर में ये जो है न्यूक्लियस भी पाया जाता है। यहां तक की बात समझ में आई बच्चों, न्यूक्लियस भी अंदर में रहता है केंद्रक के रूप में, है ना, केंद्रक जो है न्यूक्लियस भी पाया जाता है। यहां तक की बात समझ में आई। ये जो है रंध्र का क्या है भाई, ये संरचना के बारे में है। अब ये प्रोसेस कैसा होता होगा सर, इस पर चर्चा करते हैं, ठीक है। और ये देखो, ये एक और डायग्राम है जो बताता है ये बंद हुआ है, क्या है, देखो ये बंद है ये वाला, तो ये इसी से समझ में आया सर कि ये वाला जो स्टोमेटा है जो बंद है और ये जो है खुला हुआ है, ठीक है। अब ये होता क्या है सर, कैसे होता होगा, तो भाई दो इसका दो एक कहा जाए तो प्रोसेस है। कैसे, एक होता है स्फीति दशा और एक होती है क्या, स्थिर दशा होती है। अब उस वाले दिशा में क्या होता है, दशम क्या होता है, उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो हमें क्या पता है भाई, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या होती है सर, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ही हमें पूरा क्या होता है, पूरा डाइजेशन सिस्टम इंसान का भी चलता है। क्यों? क्योंकि खाद्य श्रृंखला में बेस्ड है, क्योंकि हरित लवक हरित लवक, क्लोरोफिल, प्रकाश उत्सर्जन, प्रकाश संश्लेषण, ये सब की प्रक्रिया में क्या होता है? पौधों द्वारा क्या निर्माण किया जाता है? भोज्य पदार्थ निर्माण किया जाता है। तो सर उस प्रोसेस में क्या होता होगा सर स्टोमेटा में? तो उसके बारे में बात करते हैं। तो हमें यह पता चलता है सर कि ये खुल जाता है। ये खुलता कैसा है? तो मैं बात करूं, एक मुट्ठी की बात करूं, मुट्ठी में तो देखो क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हो रही है, मतलब या ये होती है कि वहां पर पानी अगर जो है, है ना, पानी जो है पौधों के, मतलब वृक्षों या फिर पौधों के जड़ से क्या होती है, अब्जॉर्ब होती है, मतलब अवशोषण होता है, है ना। अब अवशोषण होने से क्या होगा सर, पानी जैसे अवशोषण होगा जितना ही ज्यादा कि फिर क्या होगा, ग्लूकोज का निर्माण होता होगा और कार्बन डाइऑक्साइड जो है कम रूप से निकलती है। अब पानी अब्जॉर्ब हो रहा है तो क्या होती है, ये जो है स्वेलिंग हो जाएगा, मतलब क्या, फूल जाएगा। कैसे? अगर ये जो है आपका स्टोमेटा का अगर मैं सर स्ट्रक्चर की बात करूं, तो संरचना की बात करूं, तो ये ऐसा है। अब पानी आ रहा है मतलब अब्जॉर्ब हो रहा है, अब्जॉर्ब हो रहा है मतलब क्या, ये जो है ऐसा खुल जाएगा। और ये बात करूं द्विबीजपत्री में, तो ये वाला जो पोर्शन है ये जो है मोटी भित्ति की रूप होती है, और जो बाहर जो है त्वची जो रहता है इसका वो जो है पतली होती है, है ना। और पतली होने के साथ साथ ये अर्धपारगम्य झिल्ली की भांति भी कार्य करता है, है ना। कैसे? क्योंकि इसी से ही तो पौधों का ऑब्जर्वेशन होता है, पानी का ऑब्जर्वेशन होता है, है ना, स्टोमेटा में। हाँ, तो ये हुआ सर बात। अब क्या होता है इसमें, तो मैं बात करूं इसका तो ये पता चलता है सर स्फीति दशा में हो जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड कम, देखो पानी जड़ द्वारा अवशोषित होगा, फिर ग्लूकोज ज्यादा बनती है सर और कार्बन डाइऑक्साइड कम होता है, कार्बन डाइऑक्साइड कम रूप से प्रोड्यूस होता है और रंध्र का खुलना यहाँ पर दिखाई देता है सर। कब? जब मैं इसकी बात करूं तो ये जो ऐसा दिखाई दे रहा है आपको बच्चों, क्योंकि रंध्र जो है खुला हुआ है। कब की बात कर रहा हूं मैं? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के टाइम में या फिर उस क्रिया के दौरान ये होती है। जनरली दिन की बात कर रहा हूं मैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया दिन में ही होती है ना, ठीक है। तो ये होता है सर, ये प्रोसेस चलता रहता है। इसका जस्ट उल्टा होता है कब? जब रात के बारे में बात करता हूं मैं। रात में क्या होता है सर, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती, वो क्रिया नहीं हो रही है तो कार्बन डाइऑक्साइड जो कम बढ़ रहा था, है ना, और लेकिन हम सुने भी हैं, अक्सर ये भी सुने हैं कि पेड़ में क्या होता है, पेड़ के नीचे में रात को नहीं बैठना चाहिए क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज्यादा बनती है, कार्बन डाइऑक्साइड की ज्यादा मात्रा बढ़ रही है सर, यहाँ पर ग्लूकोज जो है कम प्रोड्यूस होता होगा, ग्लूकोज कम प्रोड्यूस हो रहा है, पानी का ऑब्जर्वेशन जो हो रहा था वो निकलने के भांति काम करेगा। क्यों? क्योंकि सर ये उल्टा हो जाता है। कब? जब मैं बात करता हूं बंद स्टोमेटा प्रकाश संश्लेषण की कमी में बात करूं तो इस टाइम में विपरीत हो जाता है कंडीशन, कार्बन डाइऑक्साइड अधिक मात्रा में निकलने लगता है सर, तो जो फूला हुआ था, जो स्वेलिंग हुआ हुआ था किसमें, रंध्र में, वो दब जाता है, दब जाता है मतलब क्या, सिकुड़ जाता है, सिकुड़ने से रंध्र का जो बीच वाला पोर्शन है वो बंद हो जाता है। तो ये सिंपल सा प्रोसेस था किसका भाई, ये था सिंपल प्रोसेस था रंध्रों का, क्या, रंध्रों का, बोलो बोलो भाई, रंध्रों का जो खुलना और रंध्रों का बंद होने का प्रोसेस यही है। इसका डीप और अच्छे से आपको देख रहे हैं बच्चों, हमारे वीडियो में आइए, हमारे ऐप में आइए और पूरा डिटेल्स आपको हमारे ऐप में अच्छे से मिल जाएगा, ठीक है। तो हमें जो बात करनी थी, जो जो बेसिक फंडा था वो आपको बता दिया, और थ्योरी आपको अच्छे से लिखना है, जितना मैं ओरली बोला हूँ इसको आप अच्छे से लिख सकते हो थ्योरी को। इसका दो तीन टीचर्स लोग भी ऐसे हैं जो अपने अपने हिसाब से इसको और अच्छे से बताए हुए हैं, और कई तरीका भी है इन सबका, लेकिन प्रोसेस यही है मेन रूप से जो चलता है ये यही बताता है कि बंद कब होती है और खुलता कब है, इसके बारे में बताया, ठीक है। चलो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं सर कि हाँ ये देखो, रियो की पत्ती के स्टोमेटा को बताओ, रियो की पत्ती का जो क्वेश्चन आया है उसको देखो बच्चों क्या बोल रहा है।
इसके दो कार्य, स्टोमेटा के दो कार्य बताइए और इसके पत्ती का स्टोमेटा का चित्र बताइए। तो आपको चित्र बना देना है भाई, हालाँकि ये नहीं बनाना है, आपके जो बुक में दिया उसको अच्छे से बता देना, मैं रेफरेंस में दिया हूँ। तो इसका चित्र बनाना है, O2 और S, देखो H2O मतलब पानी का कैसा ऑब्जर्वेशन होता है, इसका डायग्राम बना देना है और स्टोमेटा के दो कार्य के बारे में बताना है। तो स्टोमेटा का दो कार्य क्या होता है भाई, वाष्पोत्सर्जन की जो क्रिया है उसको करता है और साथ में खनिज लवण है ना, पोषक तत्वों का पोषक तत्व पहुँचता है ना पौधों तक, इसके बारे में कौन बताता है भाई, स्टोमेटा के द्वारा जाना जाता है। ठीक है, यहाँ तक की बात समझ में आई भाई, यहाँ तक क्लियर हुआ। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है सर, ये बोलता है कि हृदय की संरचना का नामांकित चित्र बनाइए और उसका क्रियाविधि समझाइए। तो देखो हृदय का संरचना हमें जो दिखाई दे रहा है सर, अब ये जो है दिखाई दे रहा है, इसमें क्या होता है सर, चार मुख्य भाग दिखाई देता है मुझे। क्या, एक दाया आलिंद दिखाई देता है, एक दाया नीला दिखाई दिखाई देता है, एक फुसफुस धमनियां इधर से दिखाई देती है और बाया नीला और बाया बाया आलिंद है, ये बाया आलिंद दिखाई देता है यहाँ। ठीक है बच्चों, अब ये होता क्या है सर, इसके बारे में बात करते हैं और ये इसका प्रोसेस जो है क्या होता है इसके बारे में चर्चा करते हैं भाई। <clears throat> दाया नीला नहीं, ये होता है बाया आलिंद। ठीक है बच्चों, अब ये होता क्या है सर, अब बोलोगे लेफ्ट, देखो मैं अगर बात करूं, मैं ऐसा खड़ा हूं तो जो राइट साइड है मेरा है ना, या फिर आप देख भी रहे होंगे जो राइट साइड है वो कहलाएगा बाया आलिंद और बाया नीला और जो लेफ्ट साइड है आपके देखो लेफ्ट साइड वो कहलाता है दाया आलिंद दाया नीला। अब बोलोगे सर हमारे तो लेफ्ट में है तो ये जो है दाया क्यों, दाया मतलब दाया मतलब राइट होता है ना, तो मैं बात करूं ये ऐसा अवस्था में है, ऐसे मतलब जो हार्ट शेप है वो ऐसा है। अब ये ऐसा है तो इसका जो राइट है वो राइट ही है, इसका लेफ्ट है जो लेफ्ट है। अब आप देख रहे हो ऐसा उल्टा, तो आपको लगेगा कि राइट जो है क्या होना चाहिए, राइट ही होना चाहिए, लेकिन ये इधर लेफ्ट है। ठीक है, समझ गए क्या बोल रहा हूं मैं? मैं बोल रहा हूं कि ये जो हार्ट शेप है वो जो है आप आपके ये, ये मान लो आपके राइट जो है हार्ट का लेफ्ट होगा और आपके लेफ्ट जो है हार्ट का राइट होगा। ठीक है, तो ये जो चार मुख्य क्या है इसका, देखो चार मुख्य बायालिन, इसको बाया नीला है, पेशी भित्ति और फुसफुस धमनियां, दायालिन और दाया नीला है। चार मेन काम होता है, दाया आलिन, दाया नीला और बाया नीला और बाया आलिन का मेन काम होता है। और बाकी का जो प्रोसेस है सीरा और धमनी का अंतर को आपको पता ही होगा भाई। सीरा से क्या होता है सर और धमनी से क्या होता है, सीरा जो किसका कहाँ से अंग से हृदय से किसका करता है, अंगों तक लेके उसको जाता है, है ना, रक्त को कैसे लेके जाता है, रुधिर को कैसे लेके जाता है और धमनी कैसे लेके जाता है, ये तो पता ही होगा भाई। मैं इसको ये मान के चलता हूं कि आपको पता है। ठीक है, चलो अब इसको डिस्कस करते हैं क्या होता है सर। हृदय के चार मुख्य भाग होते हैं, अग्र दो और आगे साइड दो होता है, दाया और बाया अलिंद, और पश्चिम में कौन सा भाई आपके नीले होते हैं। ठीक है सर, अब ये क्या होता है, हृदय संकुचित होता है तो उसके तुरंत बाद निलय जो है ऑक्सीजन, देखो ऑक्सीजन युक्त रक्त को फुसफुस शिराओं से बायां अलिंद में प्रवेश करता है। देखो यहाँ तक देखो, अब धीरे धीरे प्रोसेस चालू होता है। अच्छा ये तो पता ही होगा भाई कि आपके जो क्या है, आपके जो हृदय है वो किसके भांति काम करता है, एक पंप के भांति। अब ये पंप कैसा होता है सर? भाई पंप से मैं क्या करता हूँ, कुएं से पानी निकाल देता हूँ, है ना, या फिर बड़े बड़े बोरवेल में क्या करता हूँ, जमीन से पानी खोद के निकाल के मैं सोर्स तक पहुंचाता हूँ, आपके पीने तक पहुंचाते हैं भाई। तो वही काम करता है आपका हार्ट। हार्ट जो है, अब एक्चुअल में हार्ट कैसा होता है, जो फिल्मों में दिखाया जाता है, जो टीवी में दिखाया जाता है, जो गूगल में दिखाया जाता है, वो ऐसा हार्ट नहीं होता भाई। हार्ट एक्चुअल में जो अभी दिखाया था वैसा ही होता है जो रियल में होता है, है ना। अब ये हार्ट का मेन काम तो आपको पता ही है क्या, धड़कना होता है। वो धड़कता क्यों है सर? भाई वो प्यूरिफाई करता है आपके किसको, रक्त को। रक्त का शुद्धिकरण करके पूरा पूरे अंग में, जैसे कि मैं बोल रहा हूं, मैं लिख रहा हूं, तो यहां तक रक्त पहुंच रहा है, उसका शुद्ध रक्त रक्त पहुंचा कौन रहा है, मेरा हृदय पहुंचा रहा है। वैसे आप जो वीडियो लेक्चर देख रहे हो, आप नोट्स बना रहे हो, वहां तक के आपके जो जो आपके क्या आपके तो तंत्र है, आपके अंग है, वहां तक का जो ब्लड का सप्लाई करने वाला कौन है, वही अकेला हृदय है, ठीक है। और ये तो पता ही है क्या, सत्तर से बहत्तर, एक्चुअल हम बोलते हैं कि बहत्तर बार धड़कता है, सत्तर से पचहत्तर बार जो एक इंसान का क्या है भाई हृदय, मतलब दिल है ना, दिल बोल सकते हैं, हृदय जो है वो एक मिनट में धड़कता है, ये तो पता ही होगा बेसिक्स, है ना। हाँ, तो मैं क्या बात कर रहा था, हृदय संकुचित होता है, संकुचित होता है मतलब जब धड़कना चालू होता है या फिर संकुच, संकुचन की प्रोसेस होता है, तो तुरंत बाद निलय जो है, निलय जो है, है ना, ऑक्सीजन को लेके कहाँ पहुंच जाता है भाई, ऑक्सीजन युक्त, ऑक्सीजन युक्त जो रक्त है उसको लेकर फुसफुस शिरा से बाएं अलिंद में प्रवेश करता है और वहां से द्विलिनी कपाट, हाँ उसमें एक कपाट होता है क्या, जो द्वि द्वि कपाट होता है, द्विलिनी कपाट द्वारा बाएं निलय से पूरे शरीर को महाधमनी द्वारा पंप किया जाता है। इसी प्रकार अशुद्ध रक्त शरीर के विभिन्न भागों से दाएं अलिंद में महाशिरा द्वारा आता है और त्रिवलनी कपाट द्वारा बाएं निलय में से भेजा जाता है। यहाँ से फुसफुस धमनी द्वारा पुनः ऑक्सीजन युक्त होने के लिए फेफड़ों में पंप के द्वारा क्या कर रहे थे भाई, पंप पंप फेफड़ों तक पहुंचा दिया जाता है। पूरा खेल जो है दायालिन बायालिन और दाया निलय बाया निलय का है, वो मैं अभी जो आपको एक्सप्लेन किया हूँ और ज़्यादा इस पर लंबा लेक्चर नहीं ले जा रहा हूँ, बहुत सरल है। आपको सिर्फ ये याद रखना सर ये प्रोसेस कैसे होता है और प्रोसेस के साथ साथ आपको स्ट्रक्चर बनाना आना भी चाहिए और कैसे कैसे ये जो आपके निलय जो है, है ना, वो जो है आपके ऑक्सीजन युक्त रक्त को लेके फुसफुस शिराओं के माध्यम से, फुसफुस शिराओं के माध्यम से बायां अलिंद की ओर ले जाता है। फिर बायां अलिंद से आने के बाद इसका एक अच्छे से डायग्राम आपके बुक में बहुत अच्छे से दिया है, फ्लो चार्ट दिया है, मैं आज ला नहीं पाया, है ना, लेकिन उस फ्लो चार्ट में अच्छे से दिया कि कैसे फेफड़े की ओर ले जाता है और कैसे ये हृदय के हृदय की ओर लेके शुद्ध रक्त को आपके अंगों तक पहुंचाया जाता है, उसका अच्छे से डायग्राम दिया गया है, ठीक है। और अभी धीरे धीरे मैं फ्लो चार्ट में बारे में भी आऊंगा और जैसे कभी भी जरूरत पड़े तो मैं स्ट्रक्चर कैसे बनाना उस पर भी वीडियो के बारे में भी अभी चर्चा करने वाला हूं बच्चों, ठीक है। हमारे टच में रहिएगा, है ना। तो फिर मैं क्या बात कर रहा था भाई, फिर क्या होता है दायां अलिंद से महाशिरा के द्वारा क्या होता है, अंत में त्रिवलनी कपाट द्वारा बायां निलय में भेज दिया जाता है और बायां निलय से क्या होता है बच्चों, उसके बाद फुसफुस धमनी के द्वारा वो जो क्या होता है धीरे धीरे करके पुनः ऑक्सीजन लेके आपके क्या होता है फेफड़ों तक पहुंचा दिया जाता है। तो ये क्या प्रोसेस होता है भाई, ये होता है आपके पूरा प्रोसेस आपके हार्ट में। और हार्ट का कनेक्शन कहाँ होता है भाई? हार्ट का कनेक्शन पूरे आपके माइंड तक होता है, ठीक है, ये समझ में आया। तो यहाँ तक की बात थी बच्चों। और, और ये चीज बोल सकता हूं मैं कि हृदय की जो संरचना है उससे क्वेश्चन जो है बच्चों वो 110% बोल सकता हूं। पिछले साल आया था तो चांसेस इस बार का कम भी है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन जो है, है ना, जनरली बहुत इंपॉर्टेंट है करके ये क्या करते हैं सब बच्चे पढ़ते हैं। और क्या होता है कभी कभी चेक करने वाले और जो देने वाले हैं वो सोचते हैं कि अभी दिए थे फिर अल्टरनेट दे दें, तो ये इसका क्वेश्चन आता रहता है, तो चांसेस ये भी है कि इसे कम क्वेश्चन आ जाए। लेकिन धमनी में शिरा में अंतर और, और क्या है, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि इजी होता है जिसको तीन तीन नंबर में दे रहे हैं। तो छह नंबर के क्वेश्चन के लायक जो क्या है प्रश्न है ना, जो पूछे जाने के जो प्रश्न है वो छह नंबर में आने का चांसेस कम रहता है, तीन तीन नंबर में ज्यादा बढ़ जाता है। तो तीन नंबर में इसी को छोटे रूप में भी पूछा जा सकता है अगर पूछे तो, या फिर ये भी बोल सकता हूँ जो जितना क्वेश्चन और किए थे हमने डिस्कस किए थे उससे चांसेस ज्यादा बढ़ रही है, ठीक है। तो आपको कोशिश करना है कि जो छोटे छोटे क्वेश्चन उसको भी अच्छे से क्लियर करके रखना है, ठीक है बच्चों। धमनी शिरा में अंतर में भी आप अच्छे से लिख लेना। और, और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जैसे कि मैं बात कर रहा था कि इसका मैंने जैसे उत्सर्जन तंत्र, पाचन तंत्र और कुछ क्वेश्चन बेसिक्स क्वेश्चन थे दो दो नंबर का, उसको भी पूछने का चांसेस है इस चैप्टर से, तो आप अच्छे से इसको देख लीजिएगा बच्चों, ठीक है। और नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलेंगे, नया चैप्टर के साथ मिलेंगे, और इससे जो रिलेटेड क्वेश्चन है फिर डाउट रहेगा तो बिल्कुल आप हमारे कमेंट बॉक्स में बताइए, फिर हम मैं कोशिश करूंगा आपके लिए और नया वीडियो लाऊंगा करके, ठीक है। तो यहाँ तक की बात समझ में आएगी और हमने इस चैप्टर में पूरा डिस्कशन कर रखा है और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसकी भी जानकारी रख ली है भाई, ठीक है। तो हमारा जैसे एग्जाम सीरीज मिशन 2023 चल रहा है बच्चों, इसमें आप लोगों का प्यार बहुत मिल रहा है हम लोग को, और आप लोग के सपोर्ट की वजह से ही हमने अपने 100% दे रहे हैं भाई। आप बिल्कुल हमारे जितने भी फैकल्टीज है उसके वीडियो देख रहे हैं तो अपने दोस्तों तक भी पहुंचाइए और बिल्कुल हमारा सपोर्ट करिए, क्योंकि आने वाले दिन में हम और आ रहे हैं आप लोग के लिए, और जितना हो सके आपके लिए हम क्या करेंगे भाई, मोटिवेशन की क्लासेस भी लाएंगे, और आपके माइंडसेट कैसा होना चाहिए आपके इस स्ट्रेटजी के दौरान। अब, अब देखो जितना स्ट्रेटजी था वो तो कंप्लीट होते जा रहा है, आप पढ़ाई भी कर लिए, रिवीजन भी करते जा रहे होंगे, लेकिन एग्जाम जैसे टाइम आएगा तो आपको मोटिवेट भी रखने की पूरी जिम्मेदारी हमारी रहेगी। तो बिल्कुल आप अपना प्यार बनाए रखिएगा बच्चों। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।